ये कहानी है साल 1947 से पहले की जब हमारे देश में चीतों और सेरों का सिकार करना राजा अपनी सान समझते थे 1947 में राजा रामानुज प्रताफ सिंग देव ने देश में बचे आखरी तीन चीतों का सिकार करके उन्हें मर दिया था जिसके बाद भारत के जंगलों में कभी भी चीते नहीं देखे गए लेकिन आजादी के 75 साल बाद फिर से इंडिया के जंगलों में चीता घूमेंगे हमारे देश इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद मोदी जी ने अपने 72 जंग दिन पर कूनो नैसनल पार्क में 8 चीते छोड़े जिसमें 3 मेल और 5 फीमेल चीते हैं ये चीते आफरीका के दच्छडी देश नीविया से लाए गए हैं इन चीतों को लाने के लिए एक स्पेशल प्लेन डिजाइन करवाया गया था जिसके आगे चीते की डिजाइन बनी हुई थी और प्लेन के अंदर चीते को रहने के लिए हर तरह की सुभधाय की गई थी देश के प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी को उनके 72 जन्म दिन की हार्दिक सुभकामना है अब तो चीता भी प्लेन में एक देश से दूसरे देश तक सफर कर रहे हैं क्या आप लोगों ने भी प्लेन में कभी सफर किया है